Hello friends, welcome to my channel recipe recipe. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए grapes popsicle की रेसिपी लाई हूँ। grapes popsicle खाने में बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगती है, टेस्टी होने के साथ साथ popsicle की ये रेसिपी हेल्दी भी है। ये रेसिपी बहुत ज़्यादा आसान है, साथ ही मैंने इसमें बहुत कम इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया है। इस रेसिपी को आप सभी ज़रूर बनाइए, बच्चों और बड़ों सभी को grapes popsicle की ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी की शुरुआत करते हैं। grapes popsicle बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम अंगूर लिए हैं। कप से इसका measurement one plus one fourth cup है। मेज़रमेंट के लिए हम किसी भी साइज़ के कप या कटोरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे हम मिक्सर जार में डाल देंगे। इसमें वन फोर्थ कप पानी डाल देंगे, जो कि पचास एम एल है। ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, ज़्यादा पानी के इस्तेमाल से popsicle हार्ड बनेंगे। इसमें टू टेबल स्पून चीनी डालेंगे। कप से इसका मेज़रमेंट वन एट्थ कप है। वैसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी की मात्रा घटा या बढ़ा सकते हैं। फ्रेंड्स, मैंने मेज़रमेंट के लिए 200 ml के कप का इस्तेमाल किया है, लेकिन हम किसी भी साइज़ के कप या कटोरी से अंगूर, पानी और चीनी का मेज़रमेंट ले सकते हैं। बस हमें इनके रेशियो का ध्यान रखना है। जैसे कि हम किसी कप या कटोरी से अंगूर one plus one fourth cup लेते हैं तो पानी की मात्रा वन फोर्थ कप होगी और चीनी उस कप से वन एट्थ कप होगा। एक चुटकी काला नमक डालेंगे, इससे popsicle का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाएगा। ज़्यादा नमक का इस्तेमाल नहीं करना है, ज़्यादा नमक की वजह से popsicle अच्छे से सेट नहीं हो पाएगी, साथ ही इसका टेस्ट भी ख़राब हो जाएगा। फ्रेंड्स, आप चाहें तो यहाँ पर एक ड्रॉप ग्रीन फ़ूड कलर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। कलर ऐड करना बिल्कुल ऑप्शनल है। अब हम इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। अंगूर को मैंने बहुत अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसमें grapes के चंक्स नौ के बराबर हैं। अब इस जूस को हम popsicle मोल्ड में भर देंगे। इसकी कैप को हम लगा देंगे। अब हम popsicle को सेट होने के लिए मोल्ड को ओवरनाइट के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। वैसे popsicle सेट होने में कम से कम सात से आठ घंटे लग जाते हैं। मैंने रात भर के लिए popsicle bar को सेट होने के लिए डीप फ्रीज़र में छोड़ दिया था। अब मैं इसे डिमोल्ड करके दिखाती हूँ। एक गिलास में मैंने नॉर्मल पानी ले लिया है। इसमें हम मोल्ड को कुछ सेकेंड्स के लिए डुबो कर रखेंगे। पानी मोल्ड के एकदम ऊपर तक होनी चाहिए, इससे popsicle बड़ी आसानी से डिमोल्ड हो जाता है। इस तरीके से हम बाकी popsicle को भी डिमोल्ड कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, सभी लोगों का फेवरेट grapes popsicle बनकर तैयार है, जो कि हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी है। आप सभी इस होममेड grapes popsicle की रेसिपी को ज़रूर बनाइए और इंजॉय करिए। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी आज की ये रेसिपी? अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करिए। और साथ ही अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।